नमस्ते जी वैदिक राष्ट में आपका स्वागत है आज कहा हमारा विशे है वेद ना होते तो सनातन धर्म राम क्रश्न और दयानन भी ना होते आज के इस लेख के लेखा के वैदिक पदबान मनमुहन कुमार आरे दहरादून से इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट यूटूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकोन की घंटी को दबाना ना भूलें, धन्यवाद आईए विशे की और चलते हैं वैद सब्दकार्थ जयान होता है, वैद नामी जयान, रिगवीद, यजरवीद, सामवीद, एवम अथरवीद, नाम की चार मंत्र सहीताओं की संजाहे यह ज्यान कब और कहां से प्राप्त हुआ प्रश्ण उठता है इसका स्तुरूत क्या है हम जानते हैं कि ज्यान का स्तुरूत विदवान हुआ करते हैं विदवान गुरूओं और ग्रंतों का अध्यन कर विचार चिम्तन कर जो सत्य का अनुभव करते हैं उसका प्रवचन वग्रंत लेखन करके उसे सत्य मनुश्यों तक पोचाते हैं सामाने मनुश्यों तक वर्तमान में वेद चार मंत्र सहिताओं के में पुस्तक रूप में उपलब्द हैं परिन रिशी दयानंत्रत प्रमानिक आंसिक संस्क्रत वह हिंदी भाष इनका उपलब्द हैं अन्य आरे विदवानों के हिंदी भाष भी उपलब्द हैं वेदों के मंत्रों के करता रचीता वो प्रवक्ता कून हैं इस पर विचार करते हैं तो जात होता है कि वेदों का जान सश्टी के आरंब में प्राप्त हुआ था। जान सहित भाषा की भी अवश्टा थी। इसका कारण है कि जान हमेशा भाषा में ही नहींत होता है। अवश्टमान सत्ता की अवश्टा थी। उस समय जगत में सर्वयापक परमात्माही एकमात्र रेशी सत्ता थी। जो सर्वज और सर्वशा ग्यान में थी। प्रश्ण है कि क्या वहा इश्वर नामी सत्ता आदी मनुश्यों को प्रग्यान दे सकती थी। इसका उत्तर हां में मिलता है। जो सत्ता बिना मनुश्य सरीधारन की ये अपनी सर्वयापक्ता, सर्वज्जता, निराकार, शुरूप, तथा सर्वस्तिमत्ता गुणों से इस ब्रह्मान की रशना कर सकती है। वहा संचलन कर सकती है, जो चेतन सत्ता, आम इत्यूनी स sensory में बड़ी संख्या में मनुश्यों को उत्पन कर सकती है। वह सकता इस्तरी पुरुषों नाना प्रकार के प्राणियों के सिरीरों की रचना कर सकती है, अवश ही वह सकता मनुश्यों को वेद का जान दे सकती है, वह कैसे जान दे सकती है, यह भी प्रशन उठता है, इसका तर्क और युक्ति युक्त वर्णन रिशी दायानन जी ने सन अठार सो फिचतर में लिखित अपने सुप्रसिद गरंद सिट्यार्थ प्रकास में किया है उन्होंने कहा है कि परमातमा ने आदी चार रिश्यों अगनी, वायू, आदित, अंगेरा को क्रमसा, रेगवीद, जजुरुवीद, सामवीद यह मतर वेद का जान दिया था, जह जान सरव्यापक्यम सरवंतरियामी परमातमा ने रिश्यों की आतमा में उन्हें प्रेणा करके स्थापित और प्रदान किया था इस्वर से वेद जान के प्रेणा ग्रहन कर रिश्यों को वेद और उसके यथार्थ अर्थों सहीत इस्मरन करंथष्ट हो गए थे परमात्मा ने रिश्यों को मंत्रों के अर्थ भी जनाये थे इन रिशियों ने ब्रह्मा नाम के एक अन्य रिशिय को इन चारों वेदों का जान कराया इसके बाद ब्रह्मा जी ने इन वेदों के जान देने प्रचार पठन की परमपरा महा से आरंब हुई प्रशलित हुई जो महाबारत युद्ध के समय तक नरबाद रूप से संचलित होती रही इस परमपरा से ब्रह्मा से लेकर जेमिनी परियंत रिशी मुनी वा मनश वेदों का जान प्राप्त करते रहे कराते रहे अपने शिश्चों से आके बढ़ाते रहे जेमिनी मुनी पर आकर वेदाधन की परंपरा में बादाएं उत्पन न हो गई जेमिनी रिशी के बाद रिशी परंपरा टूट गई अर्थात इनके बाद रिशी उत्पन नहीं हुए इस कारण देश में अज्यान के तमर उत्पन हो गया और देश अज्यान के तमर में डूब गया देश में अज्यान के फेलने से सरवत्र अंदवस्वास, कुरीतियां, समाज में अनेक प्रकार की विकरती उत्पन हो गई सन 1845 में गुजरात के मौरवी राज्य में टंकारा नामा ग्राम में रिशी द्यानन्द का जन्म हुआ उन्होंने मत्रा में प्रजा चक्छू स्वामी दंडी स्वामे वर्जानन सरसुती से आर्श व्याकरण नुरुक्त सहित वेदांगों का अध्यन किया वेदाद्यन के परंपरा को पुनरजीवित किया रिशी द्यानन्द के अनेक सिश्यों ने वेदाद्यन के परंपरा को गुरुकुलों के माध्यम से वेदांग का अध्यन कराकर आगे बढ़ाया वर्तमान में भी गुरुकुलों द्वारा वेदांगों के अध्यन और वेदाध्यन की परंपरा चल रही है वेदों के अविर्भाव से संसार में मनुश्यों का धर्म का विर्भाव हुआ वेदों के अविर्भाव से संसार में धर्म का विर्भाव हुआ वेद ही सश्टी के आरंब में झारां झालवानस झाल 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 झाल